आज विधान सहबा में काफी गहमा गहमी रही और शिक्षामंतरी मदन दिलावर के इस्तिफ़े को लेकर विपक्ष अडा रहा और इसी बात पर उसने सदन से वाक आउट कर दिया हमेरे साथ में रामलाल शर्मा जी मौझूद है बैसा बाज जिस प्रकार से विपक्ष का रवया रहा मदन दिलावर जी कई बार इस चीज को साफ कर चुके हैं कि उन्होंने पूरे आदिवासी समुदाय के लिए नहीं बलकि राज्कमार रोत के उस बयान पर कमेंट करा था ज किसी की भी बात सुनने के लिए तयार नहीं है संचनी पैदा करके और सदन से वाक आउट करके जाने की इनकी फितरत बन चुकी है आदित बन चुकी है लोकतंतर के अंदर ये ठीक नहीं है अगर एक कोई सवाल खड़ा करता है तो उसका उत्तर सुनने का मादा भी इनको है तो यह बिल्कुल गलत है सरकार की तरफ से भी इस परश्टिक रण पहले भी दिया जा चुका है अब फिर आज मदन दिलावर जी देंगे निस्टी रूप से अपनी बात को वो इस परश्टता के साथ सदन के अंतर रखेंगे और भारते जंता पार्टे हमेशा हर वर्क को स 302 दिन हमने देखा कि जब संपून विपक्ष अपनी बात कहना था तो उनकी बात सुनी गई लेकिन जब सदन के नेता प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी जब अपनी बात कहना है तो उस समय भी विपक्ष ने काफी हला मचा है लोकसपाय स्पीकर ओम बिला जी के कहने पर भी अंदर सत्तापक्स के लोगों ने पूरी इंडिपेंडेंसी के साथ सब को बोलने का दिखार दिया सबकी बात सुनी देहरे के साथ सुनी सरकार ने लेकिन जब सरकार की बारी आई तो इस तरह की के हरकत करना एक तरह के से लोकतांतरिक मुल्यों का भी हास है और एक तरह के स तौपर इस थाइब से इंजिक नियुकर ताके आदार के ओपर भी मैं कयता हूं कि उनका नितिक पतन है और नियुसेते दूप morally लेकृट में है या मुद्धे ऐसे है जो जनी से जुड़े वे तो उने मुद्धों का समधान वार्था के मादम से ही और पक्स व फक्स के मादम से हो सकता है इस तरीके से चीटा की सी करना ओछे सब्दों का परियोग में लेना और देश के पर्धान मंतरी नरेंदर मोधी जी के उपर टिका टिप्टिंग करना तो वो मेरे काल ची उचित नहीं है राजस्थान अब उपचुनावों में जा रहा है तो क्या तैयारिया चल रहे हैं वाजबर तैयारे हैं भारत जिनता पार्टी की पूरी है और जितने भी उपचुनाव पांच विदान समाओं क वहां हमारे कार्यकरतों की नूकती हो चुकी है जूती लगा चुकी है और सारी परिस्तियों की समीक्शा भी करेंगे और निश्यत दूर्प से पांचो की पांचो स्टेम कैसे जीच सकते हैं उसकी तैयरे की साथ हम चुनाओगी समर के नदर जाएंगे अगर राज़कुमार रोत अपने आपको हिंदू नहीं मानते हैं तो उनका डियान ने टेस्ट कराएंगे लेकिन उनके बयान को तोर मडोर कर पेश किया गया और आज उसी बात पर उनके इस्तेफिक इमां को लेकर संपूर्ण विपक्ष ने वाक आउट कर दिया रामलर शर्मा जी का कहना है कि विपक्ष सही बात सुनने का माददा नहीं रखता और इस प्रकार के अगर वो हरकत कर रहा है तो यह सरासर गलत है स्योगी केमरामेन अजे के साथ उमंग माथुर जनता दर्बार